सभी को नमस्ते। आ, मैं अंकिता आज उत्सव ऐप के चैनल से फिर एक बार लाइव हूँ। आज apara ekadashi है और आज हम इस मौके पे हमारे साथ एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट जुड़ने वाली हैं जिनका नाम है महिमा सक्सेना जी। जी हरे कृष्णा। महिमा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आज हमारे साथ जुड़ने के लिए। आ, मैं हमारे ऑडियंस के लिए बता दूं जो लोग हमारे साथ आज जुड़े हैं कि महिमा जी भोपाल मध्य प्रदेश से हैं और इस्कॉन के साथ जुड़ी हुई हैं काफी सालों से। Spiritual preaching, teaching, motivational topics पे लोगों को शिक्षा प्रदान कर रही हैं और इसके लिए उनको बहुत बहुत बधाई। और आज वो हमारे साथ जुड़ी हैं इस खास अवसर पर, उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम क्या जानने वाले हैं और आप कैसी हैं हमें बताएं।
आज हम अपरा एकादशी और एकादशी कैसे उत्पन्न हुई उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आज हम एकादशी के रिगार्डिंग जो भी लोगों के मन में डाउट्स होते हैं उनको क्लियर करने की कोशिश करेंगे कि एकादशी क्यों रखना चाहिए, कैसे उसकी उत्पत्ति हुई।
तो हम शुरू करते हैं एकादशी या अपरा एकादशी, इसका मतलब, इसके अर्थ के साथ।
तो सबसे पहले हम एकादशी के मीनिंग पर चर्चा करेंगे कि एकादशी का मीनिंग क्या होता है। तो एकादशी मीन्स होता है eleven, eleventh day of both the pakshas, Krishna पक्ष एंड शुक्ल पक्ष। तो इसके हम दो तरीके के मीनिंग्स पर डिस्कस करने वाले हैं आज, एक तो इंटरनल मीनिंग और एक एक्सटर्नल मीनिंग। तो सबसे पहले एकादशी का जो एक्सटर्नल मीनिंग है, तो जब हम एकादशी के बारे में बात करते हैं तो उसका एक्सटर्नल मीनिंग ये हुआ कि just fasting from grains and beans, मतलब कि अन्न नहीं खाना है हमको एकादशी पे। ये तो हो गया कि किसी भी मंथ के इलेवेंथ डे पे हमको अन्न ग्रहण नहीं करना है, यही एक बेसिकली हम देखते हैं कि एकादशी का मतलब होता है। लेकिन इसका जो इंटरनल मीनिंग है वो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा डीप है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो जो उसका इंटरनल मीनिंग है उसका ये मतलब है कि Ekadash means eleven and up means closer और नियर, ठीक है। एंड नियर और वास का मतलब होता है रहना। तो इलेवेंथ डे पहले हमने डिस्कस किया इलेवेंथ, उप का मतलब होता है नियर और वास का मतलब होता है रहना। तो हम अपनी पूरी इलेवन सेंसेस से कृष्ण के कैसे पास रह सकते हैं, हम अपनी पूरी इलेवन सेंसेस को कृष्ण की सेवा में किस तरीके से लगा सकते हैं। तो हमारी पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां और एक मन, तो ऐसे टोटल हमारे इलेवन सेंसेस हुए। और इन टोटल इलेवन सेंसेस को कृष्ण में एब्जॉर्ब करना एकादशी के दिन, यही एकादशी का मेन पर्पस है। अब हम इलेवन सेंसेस को कैसे कृष्ण की सेवा में लगा सकते हैं?
जैसे कि शास्त्रों में बताया गया है कि ऋषिकेन ऋषिकेश सेवनम भक्ति रुच्यते। हमें अपनी जो सेंसेस हैं उनको सेंसेस के जो स्वामी हैं, इंद्रियों को इंद्रियों के स्वामी की सेवा में लगाना चाहिए। तो वही हमको बेसिकली एकादशी पर करना होता है कि एकादशी पे हम अपने पूरे ग्यारह सेंसेस से, जिसमें पांच कर्मेंद्रियां हैं, पांच ज्ञानेंद्रियां हैं और एक मन है, उनको कृष्ण की सेवा में पूरी तरीके से समर्पित करें। जैसे कि आंखें, तो आंखों से हम भगवान का दर्शन कर सकते हैं, भगवान के हम विग्रहों को देख सकते हैं, उनके श्रृंगार को निहार सकते हैं कि वो कितने सुंदर लग रहे हैं, उनके शास्त्रों का अध्ययन कर सकते हैं और आ, हमारे मुख से, हमारी वाणी से हम भगवान की कथा का गुणगान कर सकते हैं, भगवान का गुणगान कर सकते हैं। उसके बाद हम अपने पैरों का यूज कर सकते हैं भगवान के मंदिर तक चल के जाने के लिए कि हम चल के जाएं, भगवान की कुछ सेवा करें, भगवान के दर्शन करें। उसके बाद हम अपने कानों को लगा सकते हैं हरि कथा के श्रवण के लिए कि हम उस दिन ज्यादा से ज्यादा हरि कथा का श्रवण करें। इस तरीके से हम अपने पूरे सेंसेस को कृष्ण की सेवा में इंगेज कर सकते हैं। तो अपने पूरे सेंसेस को, इलेवन सेंसेस को कृष्ण की सेवा में इंगेज करना एकादशी का यही एक डीप मीनिंग है कि हम पूरे दिन एकादशी में कृष्णमयी रहें, हमारी चेतना और हमारा मन जो कि सबसे विशेष है, क्योंकि जब तक हमारा मन नहीं लगेगा किसी चीज में तब तक हम उस चीज में पूरे तरीके से अब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे। तो हमारे मन को और हमारे सेंसेस को हमें कृष्ण की सेवा में पूरी तरीके से लगाना है। और पूरी एकादशी का जो मेन पर्पस है वो है कृष्ण के निकट रहना। हम कृष्ण के निकट रहें, इसी को एकादशी का यही एक परफेक्ट मीनिंग है। तो पूरे इलेवन सेंसेस से कृष्ण के करीब रहने को ही एकादशी उपवास कहा गया है। तो ये इसका इंटरनल मीनिंग है। और एकादशी को हरिवासर भी कहा जाता है। हरिवासर का मतलब होता है कि हरि का दिन, और इसे माधव तिथि भी कहा जाता है। माधव तिथि का मतलब है वह तिथि जो माधव को अत्यधिक प्रिय है। तो इसलिए इसके और दो नाम हैं, एक तो है हरिवासर और एक माधव तिथि, क्योंकि ये कृष्ण को अति प्रिय तिथि है। और साथ ही साथ ये भक्ति जननी तिथि भी कहलाती है। मतलब ये तिथि हमारे हृदय में हमारे हृदय में भक्ति का भक्ति का उदय करवाने वाली है। ये भक्ति को जन्म देती है हमारे हृदय में। मतलब अगर हम एकादशी का फास्ट करते हैं तो हमारे अंदर भक्ति उत्पन्न होती है कृष्ण के प्रति। तो जैसा कि हमने अभी पहले डिस्कस किया कि जब हम अपने पूरे सेंसेस को, मन को कृष्ण की सेवा में लगाएंगे तो हमारे अंदर भक्ति उत्पन्न होगी और हमें और कृष्ण से प्रेम उत्पन्न होगा। तो यही एक एकादशी का एक्सटर्नल मीनिंग और इंटरनल मीनिंग।
जी, तो एकादशी
एंड अपरा एकादशी के बारे में हम अपरा एकादशी का मीन्स होता है, अपरा मीन्स होता है अपार, ठीक है। तो जो भी अपार, आपको अपार धन संपत्ति, अपार प्रेम, अपार कृष्ण प्रेम देने वाली, अपार भक्ति देने वाली, मतलब जो भी आपको चीजें है ना वो अपार मात्रा में देने वाली जो एकादशी है उसको कहा जाता है अपरा एकादशी। तो ये अपरा एकादशी का मीनिंग है। तो आज के दिन जब हम भगवान की ज्यादा से ज्यादा सेवा करेंगे तो हमें ज्यादा से ज्यादा उनकी भक्ति मिलेगी, ज्यादा से ज्यादा हमें कृष्ण प्रेम मिलेगा।
जी, तो आ, कहते हैं इस दिन अन्न नहीं ग्रहण करना होता है जी। तो उसके साथ कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या हम चाय पी सकते हैं, क्या हम चॉकलेट्स खा सकते हैं, तो उस पे आपका क्या राय है?
नहीं, हम हमें बिल्कुल भी ना चाय भी इस दिन ग्रहण नहीं करनी चाहिए, क्योंकि चाय में कैफीन होता है और उससे हमारी चेतना खराब हो जाएगी, क्योंकि ये भी एक तरीके के नशे में ही आता है कैफीन जो होता है, तो हमको नहीं लेना चाहिए चाय को। Caffeine and nicotine, you know, चाय एंड कॉफ़ी में ये सब पाया जाता है, तो हमको इनको नहीं ग्रहण करना चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पर चेतना को शुद्ध बनाने के लिए इतना प्रयास कर रहे हैं। वही हम कुछ ऐसी चीज़ों को ग्रहण कर लेंगे जो कि हमारी चेतना में विकार उत्पन्न करेंगी, प्रॉब्लम्स उत्पन्न करेंगी, तो हम अपनी जो चेतना को प्योरीफाई कर रहे हैं वो नहीं हो पाएगी। इसलिए हमको ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करना चाहिए ऐसी चीज़ें जो कि हमारी चेतना को खराब करें। इसलिए हमको टॉफ़ी हो उस दिन, चॉकलेट्स हो, कॉफ़ी हो, चाय हो, इन सबको अवॉइड करना चाहिए और बहुत ही सात्विक तरीके से हमको इस व्रत को पालन करना चाहिए।
जी, फलाहार इसमें अलाउड है, राइट?
एंड चॉकलेट जो फैट कंटेंट या फलाहार आप फ्रूट्स ले सकते हैं। आप लोग तीन तरीके के यहाँ पे व्रत रखते हैं। एक निर्जल, तो आप उसमें आपको पानी भी नहीं पीना होता है, और सजल रख सकते हैं अगर आपसे निर्जल नहीं रखा जाता है तो सजल में आप ओनली वाटर ले सकते हैं। एंड सफल भी होता है, कुछ लोग सिर्फ फल ले सकते हैं, बट इन केस आपकी कंडीशन ज़्यादा ही खराब है, आपसे बिल्कुल भी भूख बर्दाश्त नहीं होती है, तो you can take fruits और सम ekadashi प्रसादम, लाइक आप कुट्टू का आटे की पूड़ी हो गई, लाइक संघाड़े का आटा हुआ, या फिर आलू हो गए, पनीर हो गया, इस तरीके का आप कुछ भी आइटम यूज कर सकते हैं एकादशी प्रसाद के लिए।
जी, आप इससे पहले कुछ कह रही थी, मैंने टोक दिया आपको।
हाँ, नहीं,
ठीक है, तो अब हम बात करते हैं जो कथा है एकादशी की, जो व्रत कथा है, अगर उसके बारे में थोड़ा सा हमें पता चले।
तो हम apara ekadashi की katha के पहले सबसे पहले यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे कि एकादशी कैसे उत्पन्न हुई और एकादशी क्यों इतनी इम्पोर्टेंट है। मतलब एक साल में हम चौबीस एकादशी को करते हैं, तो हर एकादशी का अपना एक इम्पोर्टेंस है, पर हर एकादशी का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और हर एकादशी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। पर क्यों आखिर ऐसे और भी व्रत हैं जिनको हम कर सकते हैं, वाई ओनली एकादशी? तो इसके बारे में हमको जानना होगा पहले कि एकादशी ही क्यों इतना महत्वपूर्ण है। तो पुराणों में कथा आती है कि एक मुर नाम का राक्षस था, तो वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली राक्षस था और उसने देवताओं को बहुत परेशान कर रखा था। मतलब वो बार बार देवताओं को हरा दिया करता था। तो सारे देवता परेशान होकर भगवान विष्णु के पास गए और भगवान से कहा कि ये राक्षस बहुत ज़्यादा हमको परेशान कर रहा है। तो भगवान ने बोला कि ठीक है, आप लोग चिंता मत करिए, मैं इससे युद्ध करूँगा।
तो भगवान उससे युद्ध करने के लिए आए और राक्षस जो मुर नाम का राक्षस था और जो भगवान विष्णु के बीच में बहुत सालों तक युद्ध चला और उनके युद्ध का परिणाम ये हुआ कि विष्णु अपने आप को एक जगह ना, मतलब ऐसा लीला है भगवान की, भगवान कभी नहीं थकते, लेकिन भगवान ने अपने आप को बताया कि मैं थक चुका हूँ और अब मुझे आराम की जरूरत है, तो मैं थोड़ा आराम करना चाहता हूँ। तो भगवान वहां से चले गए और बद्रिका आश्रम की तरफ गए। वहां पर हेमावती नाम की गुफा में भगवान जाकर सो गए। तो जैसे ही राक्षस उनके पीछे से आया उन पर अटैक करने के लिए, तो वो राक्षस भगवान को मारने ही वाला था कि भगवान के अंदर से एक शक्ति प्रकट हुई, एक फेमिनाइन फॉर्म भगवान का प्रकट हुआ। उसमें से एक देवी प्रकट हुई जिन्होंने अपनी एक ही तलवार में उस मुर नाम के राक्षस का वध कर दिया। तो जिस राक्षस से सारे देवी देवता इतने भयभीत थे, ठीक है, जिस राक्षस से मतलब भगवान ने प्रेटेंड किया कि मैं थक गया हूँ, मैं सो रहा हूँ, उस राक्षस को जो एकादशी देवी थी जो प्रकट हुई थी, उन्होंने एक तलवार में उस राक्षस का वध कर दिया। अब भगवान विष्णु नींद से उठते हैं तो भगवान ने बोला कि देवी आप कौन है? भगवान का क्वेश्चन था कि देवी आप कौन है, मतलब जो मैं जो मैं नहीं कर सका, जो इतने देवी देवता नहीं कर सके, मैं खुद नहीं कर सका और आपने तुरंत ही इस राक्षस को एक बार में मार दिया, तो ऐसा कैसे, मतलब आप कौन है? तो वो एकादशी ने जवाब दिया कि I am one of your servant, मैं आपकी एक दासी हूँ। तो एक दासी से भी नाम निकल के आता है एकादशी, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि मैं आपकी एक दासी हूँ और क्योंकि मैं आपकी शक्ति हूँ, आपकी करुणामयी शक्ति हूँ, इसलिए मैंने इस इस राक्षस का वध एक बार में ही कर दिया। तो उस जो राक्षस का वध उन्होंने देवी ने एक बार में कर दिया, तो भगवान उनसे बहुत ज्यादा प्रसन्न और भगवान ने उनको कहा कि मैं आप पर बहुत प्रसन्न हूँ, तो आप मुझसे कुछ वर मांगिए। तो उन देवी ने कहा कि भगवान मैं आपसे ये वर मांगना चाहती हूँ कि आज के दिन जो भी आपका नाम कीर्तन करेगा और उपवास करेगा, तीर्थों की यात्रा करेगा, उसको आपकी बहुत ज्यादा भक्ति मिले, आपकी अपार कृपा मिले और वो आपके धाम को प्राप्त हो। तो भगवान से भी ज्यादा कृपालु है भगवान के भक्त ना। जैसे एकादशी जो है वो भगवान से भी ज्यादा कृपा करने वाली है, मतलब भगवान तो कृपालु है ही और भगवान की वो पोटेंसी है, उनकी करुणामयी शक्ति है, तो वो भगवान से भी ज्यादा करुणा करने वाली है। तो इसलिए जब कोई व्यक्ति एकादशी का व्रत रखता है तो भगवान उससे डबल प्रसन्न होते हैं और उसको बहुत ही जल्दी भगवान का धाम भी प्राप्त होता है और भगवान की कृपा प्राप्त होती है। तो इसलिए भगवान ने उनको तथास्तु कहकर ये वरदान दे दिया कि ठीक है, ऐसा ही होगा जैसा तुम चाहती हो। अब उसके बाद क्या हुआ कि जैसे ही ना सब भगवान का नाम लेने लगे और सब लोग वैकुंठ को प्राप्त होने लग गए, सब लोगों के जीवन अच्छे चलने लग गए, किसी को कोई मतलब पाप कर्म का फल नहीं मिलता था।
तो अब थोड़े दिन बाद क्या हुआ, जो पाप पुरुष थे जिनका अब काम बिल्कुल बंद हो चुका था, क्योंकि सब लोग अब जा रहे थे धाम को जा रहे थे वापस, तो पाप पुरुष परेशान होकर विष्णु भगवान के पास आए और ये कहा उन्होंने, ये पद्म पुराण में कथा आती है, तो उन्होंने कहा कि भगवान मैं तो मतलब बेरोजगार हो गया हूँ, कुछ काम ही नहीं है मेरे पास अब तो, ये तो सब लोग बस आपका नाम जप करते हैं और आपके धाम को चले जाते हैं, मतलब मैं किसे सजा दूंगा, मुझे भी तो कुछ चाहिए ना, आप ही ने मुझे बनाया है, मुझे बनाया है कि मैं लोगों को सजा दे सकूं, उनके पाप कर्मों की सजा दे सकूं, लेकिन ये लोग आपका नाम लेते हैं और आपके धाम को चले जाते हैं, तो मेरे लिए कुछ बताइए कि मैं क्या कर सकूं। तो भगवान ने उनको कहा कि ठीक है, एक काम करो, कहीं जाके छुप जाओ। तो भगवान, वो तो पाप पुरुष बोलते हैं कि मैं कहाँ छुपूंगा, ये तो पूरा संसार आपका है, आप जगन्नाथ हैं, मैं कहीं नहीं छुप सकता। और एकादशी देवी का भी हर जगह प्रभाव है, हर जगह उनका पुण्य कर्म फैला हुआ है, हर जगह उनकी पोटेंसी है, मैं कहाँ छुप सकता हूँ। तो भगवान ने उनको बोला कि तुम एकादशी के दिन अन्न में वास करो। अगर कोई व्यक्ति एकादशी के दिन अन्न ग्रहण करेगा तो उसको गौ हत्या, अपने माता पिता की हत्या, अपने भाई बहन की हत्या, अपने गुरु की हत्या, अपने गुरु की निंदा करने का फल, चोरी करने का पाप, सब पाप इकट्ठे मिल जाएंगे उसको। जो पाप उसने कभी किए भी नहीं है उन पापों का फल उसको इकट्ठा मिल जाएगा, अगर वो सिर्फ एकादशी के दिन अन्न का प्रसाद ग्रहण करता है, अन्न ग्रहण करता है, क्योंकि भगवान ने पाप को अन्न में स्थान दिया है एकादशी के दिन। इसलिए जो लोगों का क्वेश्चन होता है कि चावल नहीं खाने चाहिए, तो ओनली वो चावल तक ही सीमित नहीं है, अन्न ही नहीं खाना चाहिए। तो अन्न में सब कुछ आता है, चावल हुआ, गेहूं हुआ, दालें हुई, तो ये सब बिल्कुल हमें ग्रहण नहीं करना चाहिए, क्योंकि भगवान ने पाप पुरुष को ये वरदान दिया था कि आप कहाँ पे वास करोगे, अन्न में वास करो। तो उसके पीछे ये कथा आती है। तो इसके बाद हम अपरा एकादशी की कथा पर भी चर्चा करेंगे। तो जैसे कि हर कथा में हम सबसे पहले देखते हैं एकादशी कथा में कि युधिष्ठिर महाराज भगवान श्री कृष्ण से प्रश्न कर रहे होते हैं कि भगवान ये एकादशी का क्या महत्व है। तो हम यहीं से शुरू करेंगे कि युधिष्ठिर महाराज ने पूछा, जनार्दन ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष में किस नाम की एकादशी होती है, मैं उसका महात्म्य सुनना चाहता हूँ। युधिष्ठिर महाराज भगवान से बोले कि किस ज्येष्ठ मास में कौन सी एकादशी होती है और मैं उसका महात्म्य सुनना चाहता हूँ, तो उसे बताने की कृपा कीजिए। तो इस पर श्री भगवान बोले कि आपने लोगों के हित के लिए बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है। तो इससे हमें एक चीज सीखने को मिलती है कि हम जब भी प्रश्न करें तो ऐसे प्रश्न करें जो कि ना सभी के लिए हितकर हो। आजकल ज्यादातर लोगों के क्वेश्चंस होते हैं कि हम मटेरियली कैसे ग्रो कर सकते हैं, कैसे पैसा कमा सकते हैं, लेकिन जो पहले के लोग, पहले के साधु संत, पहले के अच्छे राजा जो कि उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, वो कैसा उदाहरण प्रस्तुत करते हैं कि वो ऐसे क्वेश्चन पूछते थे जिससे कि समाज का कल्याण हो, ठीक है, जिसको कि जिसके कि ना कल्याण हो, समाज का कल्याण हो।
तो इसलिए उन्होंने पूछा कि आपने बहुत उत्तम बात पूछी है। तो ज्येष्ठ गुजरात महाराष्ट्र के अनुसार वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम अपरा है। तो अलग अलग जगहों पर जैसे हमको पता है कि अलग अलग नाम से इसको जाना जाता है, तो हमारे यहाँ पर भी और गुजरात में भी, तो इसको अपरा एकादशी का बेसिकली पूरे भारत में इसको अपरा एकादशी के नाम से जाना जाता है। और ये बहुत ही पुण्य प्रदान करने वाली और बड़े बड़े पातकों का नाश करने वाली है। ब्रह्म हत्या से दबा हुआ, गोत्र की हत्या करने वाला, गर्भस्थ बालक को मारने वाला, परनिंदक, मतलब किसी भी तरीके का घोर से घोर पापी हो, वो अपरा एकादशी के सेवन से निश्चय ही पाप रहित हो जाता है। कोई भी व्यक्ति हो जो कि इसने घोर पाप किया है, लेकिन अगर वो एकादशी व्रत को रखता है अपरा एकादशी के, तो वो इसके पाप से रहित हो जाता है। जो झूठी गवाही देता है, माप तोल में धोखा देता है, बिना जाने ही नक्षत्रों की गणना करता है, कूटनीति से आयुर्वेद का ज्ञाता बनकर वैद्य का काम करता है, ये सब नरक में निवास करने वाले प्राणी हैं। मतलब इस तरीके का कोई भी जो कार्य करता है वो क्या करते हैं, वो लोग ना नरक में निवास करते हैं, मतलब ये घृणित कार्य है। तो ऐसा कोई भी कार्य अगर करता है तो वो नरक जाता है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति, जैसा हमने अभी डिस्कस किया था कि भगवान ने एकादशी को वरदान दिया था कि कोई कितना ही पापी क्यों ना हो, अगर वो एकादशी का व्रत करेगा तो उसके सभी पाप नष्ट हो जाएंगे। तो ऐसा ही इस कथा में बताया गया है कि ऐसा जो करेगा उसके सारे पाप नष्ट हो जाएंगे अगर वो अपरा एकादशी का पालन करता है तो। अब उसके बाद में यहाँ पर बता रहे हैं कि कितना पुण्य प्राप्त होता है, कितना पुण्य प्राप्त होता है एकादशी को करने से। तो माघ में जब सूर्य मकर राशि पर स्थित हो, उस समय प्रयाग में स्नान करने वाले मनुष्य को जो पुण्य प्राप्त होता है, काशी में शिवरात्रि का व्रत करने से जो पुण्य प्राप्त होता है, गया में पिंडदान करके पितरों को तृप्ति प्रदान करने वाला पुरुष जिस पुण्य का भागी होता है, बृहस्पति के सिंह राशि पर स्थित होने पर गोदावरी में स्नान करने वाला मानव जिस फल को प्राप्त करता है, बद्रिका आश्रम की यात्रा के समय भगवान केदार के दर्शन से तथा बद्री तीर्थ के सेवन से जो पुण्य फल उपलब्ध होता है, तथा सूर्य ग्रहण के समय कुरुक्षेत्र में दक्षिणा सहित यज्ञ करके हाथी, घोड़ा और सुवर्ण दान करने से जिस फल की प्राप्ति होती है, उस फल की प्राप्ति होती है अपरा एकादशी के सेवन से। मतलब कि इतने सारे पुण्य अगर आप करते हैं, आप तीर्थों में स्नान करते हैं, अगर आप तीर्थ यात्राएं करते हैं, दर्शन करते हैं, बड़ी बड़ी नदियों में स्नान करते हैं, उन सब के फल को मिला के आपको किसका फल मिल रहा है, एक एकादशी करने का फल मिल रहा है। तो अगर आप इस एकादशी को करते हैं तो आपको क्या फल प्राप्त होता है कि आपको इन सभी का फल प्राप्त होता है। और ऐसा करने वाला व्यक्ति भगवान के धाम को भी जाता है। उसके बाद इसको पढ़ने से, जो भी इसकी कथा को सुनता है श्रद्धापूर्वक या पढ़ता है, तो उसको सहस्त्र को दान का फल मिलता है।
सहस्त्र गौएं दान करने का फल मिलता है, गाय दान करने का फल मिलता है, और वो भी चांदी सोने सहित। तो आप सोच सकते हैं कि एकादशी का कितना महत्व है। मतलब हम इतने ज्यादा पुण्य कर्म करते हैं, तीर्थों पे यात्राएं करते हैं, स्नान आदि करते हैं, दर्शन करने जाते हैं, बहुत पुण्य कर्म करते हैं, दान धर्म इत्यादि, उन सबको करने से जो पुण्य फल प्राप्त होता है वो एकमात्र एकादशी के करने से प्राप्त होता है। और इसके बाद यहाँ पर एक कथा भी आती है कि अपरा एकादशी की, जिसमें बताया गया है कि प्राचीन काल में महिध्वज नाम का एक राजा था। एक राजा था जिसका नाम था महिध्वज, और उसका एक छोटा भाई था जिसका क्या नाम था, वज्रध्वज, जो उससे बहुत ज्यादा ईर्ष्या करता था। तो एक बार उसने क्या किया, उसने राजा की हत्या कर दी और उसके शव को ले जाकर एक जंगल में पीपल के नीचे गाड़ दिया। अब क्योंकि उसकी अकाल मृत्यु हो गई थी तो उसकी आत्मा जो प्रेत बनकर पीपल के पेड़ पर रहने लगी। अब वहां से जो भी व्यक्ति निकलता था वो आत्मा उसको बहुत परेशान करती थी। तो एक दिन वहां पर धौम्य ऋषि आए। धौम्य ऋषि वहां से गुजर रहे थे। तो जो ऋषि साधु संत होते हैं उनमें वैसे बहुत उनकी तप में बल होता है, तो वो समझ गए कि ये क्या कहानी है, इनका क्या इतिहास है, तो वो समझ गए वहां पर। तो उन्होंने उस राजा के लिए, क्योंकि जो संतों का स्वभाव होता है ना वो बहुत ही विनम्र और करुणामयी होता है कि मतलब सबकी हेल्प करना चाहते हैं, तो वैसे धौम्य ऋषि का भी स्वभाव था। तो उन्होंने क्या किया कि राजा की हेल्प करने के लिए एकादशी का, अपरा एकादशी का पालन किया और उसका जो फल था वो प्रदान किया उसको, जो राजा था जो प्रेत योनि में था। तो उस उस फल को प्राप्त करके जो राजा था वो भगवान के धाम को लौट गया। तो इस एकादशी की कथा से हम समझ सकते हैं कि कितनी महिमा है एकादशी की, कितना महत्व है एकादशी का। तो इसलिए हम लोगों को कोई हम व्रत रखें या ना रखें, लेकिन जो शास्त्र बता रहे हैं कि एकादशी का व्रत बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। और जैसा कि हमने जाना कि अगर हम इस व्रत को नहीं रखते तो इसके हमको पाप कर्म लगता है, क्योंकि एकादशी में स्वयं अन्न में पाप ही विराजमान है। तो इसलिए हम सभी को कोशिश कोशिश क्या मतलब रखना ही चाहिए, एकादशी का व्रत तो हमको रखना ही चाहिए।
जी, हम कहीं गए कहीं कथा में खो गए थे पूरे। आ, हमारे ऑडियंस को जो सुन रहे हैं, अगर आप लोगों को कोई सवाल है, कुछ पूछना है महिमा जी से, तो आप आ, जो क्वेश्चन बॉक्स है वहां पे लिख दें और हमारे वीडियो को बहुत बहुत शेयर कर दें। आ, काफी लोग जो है वो एकादशी का व्रत करते तो हैं, बट उनको पता नहीं होता है कि क्यों कर रहे हैं, वह इसके पीछे क्या कारण है, इसको एकादशी क्यों कहते हैं। तो वो सब जान के अगर हम करें तो शायद जो हमारी भक्ति है, जो हमारी श्रद्धा है, शायद वो दस गुना ज्यादा हो जाए।
बिल्कुल। तो यहाँ पर मैं इसके लिए कुछ शास्त्रों से प्रमाण भी शेयर करना चाहूंगी, क्योंकि लोग एकादशी का व्रत तो करते हैं, क्योंकि कुछ लोग करते हैं और कुछ नहीं भी करते हैं। तो कुछ लोगों का ऐसा मानना होता है कि हम कोई भी व्रत करें कोई फर्क नहीं पड़ता, सब एक से ही हैं। तो इस इसमें मैं ना शास्त्रों से कुछ प्रमाण लेना चाहूंगी आपके सामने, क्योंकि जब हम कुछ चीज़ को जानकर करते हैं ना तो हमारी उस चीज़ के प्रति श्रद्धा और ज़्यादा अधिक उत्पन्न हो जाती है। तो यहाँ पर हम कुछ शास्त्रों के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे एक ग्रंथ के बारे में जो कि है हरि भक्ति विलास। तो पहले मैं आपको इसको इस ग्रंथ के बारे में बताना चाहूंगी कि जो हरि भक्ति विलास नाम का ग्रंथ है वो एक महीने तक श्री चैतन्य महाप्रभु के चरणों में वाराणसी में काशी में बैठकर सारे वेदों का ज्ञान ग्रहण किया था श्रील सनातन गोस्वामी ने, और उसके बाद सारे वेदों का जो सार था वो उन्होंने उजागर किया था हरि भक्ति विलास में। तो हरि भक्ति विलास में श्रील सनातन गोस्वामी कह रहे हैं, ओम नमो भगवते तस्मै यस्य प्रियतमा तिथि एकादशी द्वादशी च सर्वाभीष्ट प्रदाननाम। तो इसमें सनातन गोस्वामी कह रहे हैं कि मैं उस तिथि को प्रणाम करता हूँ जो मेरे कृष्ण को अत्यंत प्रिय है। ये एकादशी तिथि मनुष्य की सभी कामनाओं को पूरा करने वाली है और ऐसी तिथि जिन हरि को प्रिय है मैं उन्हें प्रणाम करता हूँ। तो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि जो एकादशी तिथि है अगर हम उसका व्रत करते हैं तो ये हमारी सारी कामनाओं को पूर्ण करने वाला है। दूसरा प्रमाण हम लेंगे मत्स्य पुराण से, जिसमें बताया गया है कि एकादश्याम निराहारो यो भुंक्ते द्वादशी दिने शुक्ले वा यदि वा कृष्णे तद्व्रतम वैष्णवम महत्। इसमें बता रहे हैं कि एकादशी के दिन निराहार रहकर जो द्वादशी को भोजन करते हैं, शुक्ल पक्ष की एकादशी हो या कृष्ण पक्ष की एकादशी हो, ऐसा व्रत विष्णु को अत्यधिक प्रिय है। ये उनकी प्रीति विधान करने वाला है और वैष्णवों के लिए ये व्रत सबसे बड़ा कहा गया है। मतलब कि आप चाहे कृष्ण पक्ष की एकादशी हो या फिर शुक्ल पक्ष की एकादशी हो, कुछ लोगों को मैंने कहते हुए सुना है कि हम एक एकादशी करते हैं, लेकिन हमें दोनों ही एकादशी करनी चाहिए। मतलब हमें साल में पूरी चौबीस एकादशी ही करनी चाहिए, कोई भी एकादशी को नहीं छोड़ना चाहिए। इसमें यही बता रहे हैं कि जो भी एकादशी के दिन निराहार रहता है, मतलब अन्न ग्रहण नहीं करता और द्वादशी के दिन फिर भोजन करता है, तो ये भगवान विष्णु की प्रीति देता है, ये भगवान विष्णु का प्रेम हमको देता है और वैष्णवों के लिए इसको सबसे बड़ा व्रत कहा गया है। इसके बाद अग्नि पुराण में बताया गया है कि एकादश्याम ना भुंजेता व्रत मेधवी वैष्णवम, मतलब कि इसमें बताया गया है कि एकादशी के दिन हमको कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये व्रत जो है ये भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय है। इसके बाद बृहन्नारदीय पुराण में आता है, ब्राह्मण क्षत्रिय विषाम शूद्राणाचैव योषितां मोक्षदं कुर्वता भक्त्यां विष्णु प्रियतरम द्विजा।
बृहन्नारदीय पुराण में एकादशी महात्म्य के आरंभ में लिखा है कि ब्राह्मण गण ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो या शूद्र ही क्यों ना हो, और नारियों को भी ये विष्णु का परम प्रिय ekadashi व्रत भक्ति पूर्वक करने से मोक्ष प्रदान होता है, लाभ प्रदान होता है। क्या होता है कि कई जगह हमने सुना है कि कुछ लोग कहते हैं कि एकादशी का व्रत ना स्त्रियों को नहीं करना चाहिए, कहीं कोई कहता है कि हम तो गृहस्थ हैं, हम क्यों करें, तो या शूद्र हैं हम क्यों करें, मतलब बहुत सारी कैटेगरीज। तो इसमें साफ साफ आपको बताया जा रहा है इस पुराण में कि आप चाहे कोई भी हो, आप ब्राह्मण हो, आप क्षत्रिय हो, आप वैश्य हो, आप शूद्र हो या आप नारी हो, आप स्त्री हो, हर परिस्थिति में आप कोई भी हो, आपको एकादशी का व्रत अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि आपको मोक्ष प्रदान करता है, भगवान का धाम प्रदान करता है, भगवान की भक्ति प्रदान करता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रमाण हम ले रहे हैं, एकादशी व्रतम नाम सर्व काम फलप्रदम कर्तव्यम सर्वदा विप्रेर विष्णु प्रीणन कारणम। एकादशी का ये व्रत सर्व कामनाओं को प्रदान करने वाला है। भक्तों को ये व्रत विष्णु प्रीति हेतु सर्वदा करना चाहिए। अर्थात यद्यपि इस व्रत से सभी कामनाएं पूर्ण होती हैं तथा भक्तों को श्री हरि की प्रीति की कामना से इस व्रत को सदैव करना चाहिए। मतलब एकादशी का व्रत अगर हम करेंगे तो हमारी हर तरीके की इच्छा, हर मनोकामना पूर्ण होगी, लेकिन फिर भी हमको भगवान की भक्ति पाने के लिए, भगवान की सेवा करने के लिए, भगवान का प्रेम पाने के लिए हमें जो एकादशी का व्रत है उसको करना चाहिए। इसके बाद बताया गया है विष्णु स्मृति में, एकादश्याम न भुंजीता कदा कदाचिदपि मानव। अगर हम मानव हैं, तो बता रहे हैं अगर हम मानव हैं, अगर हम मानव हैं तो हमको क्या करना चाहिए, एकादशी का व्रत अवश्य ही करना चाहिए। तो और इसके बाद में स्कंद पुराण में बताया जा रहा है, ये थोड़ी सी हैवी बात है, जैसे कि हमने अभी आगे पहले चर्चा किया था। इसमें बताया है मातृहा पितृहा भ्रातृहा गुरुहा एकादश्या तुयो भुंक्ते विष्णु लोक च्युतो भवेत्। एकादशी के दिन अन्न खाने से उतना ही पाप लगता है जितना कि माता पिता, गुरु और भाई की हत्या करने से लगता है। जैसा कि अभी हमने पहले डिस्कस किया था कि भगवान ने पाप पुरुष को वरदान दिया था कि अगर कोई भी एकादशी के दिन अन्न ग्रहण कर लेगा तो उसको सारे पाप लग जाएंगे जो उसने कभी किए भी नहीं है। तो इन पापों से बचने के लिए हमको क्या करना चाहिए, हमको एकादशी का व्रत करना चाहिए। अब एक और चीज आती है कि if someone says कि हम तो वैष्णव है ही नहीं, जैसे अभी हमने सुना आगे कि ये तो वैष्णवों का सबसे बड़ा त्योहार है, हम नहीं है वैष्णव, हम नहीं मानते कृष्ण में, विष्णु में नहीं मानते हम, हमारे आराध्य तो शिव जी हैं, ठीक है, हम क्यों करें, है ना, तो हमें हमें नहीं करना, हम तो सोमवार का व्रत करेंगे, हम नहीं करेंगे एकादशी। क्यों? क्योंकि हम तो शिव जी को मानते हैं। तो उन लोगों के लिए यहाँ पर एक मेरे पास मैं मतलब मेरे पास नहीं, पुराण में एक उदाहरण है।
स्कंद पुराण में शिवजी पार्वती जी से कह रहे हैं कि शैवो नाचा सौरोवा नाश्रमी सेवका यो भुंक्ते वासरे विष्णु स्वपचादधिको दिसना विप्रियम तेन मैं गौरी कृतम दुष्टेन पापिना मद भक्ति बलमाश्रित्य यो वे भुंक्ते हरे दिन। तो यहाँ पर शिवजी कह रहे हैं स्कंद पुराण में पार्वती जी को कि जो व्यक्ति एकादशी के दिन भोजन करता है वह ना तो शैव है ना सौर है, ठीक है, ना वो तो मेरे को मानने वाला है, ना वो सूर्य की उपासना करने वाला है, ना वो आश्रमी है, मतलब वो किसी भी प्रकार के किसी आश्रम में नहीं आता, ना वो ब्रह्मचारी है, ना वो सन्यासी है, ना वो गृहस्थ है और ना वो वानप्रस्थ है, ना ही वह तीर्थों का सेवक है। वो ऐसे कितनी भी तीर्थ यात्राएं कर ले उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो कह रहे हैं कि वह श्वपद से भी अधिक नीच है, ठीक है। वो कह रहे हैं हे गौरी, मेरी भक्ति के बल का आश्रय लेकर, मतलब अगर कोई ये कहता है कि मैं तो शिव भक्त हूँ, मैं क्यों एकादशी करूँ, तो शिव जी उनके लिए यहाँ पर ये स्पष्ट कर रहे हैं, स्पष्टीकरण दे रहे हैं कि मेरी भक्ति का आश्रय लेके, मेरी भक्ति के बल पर अगर कोई कहता है कि मैं एकादशी नहीं करूंगा और हरिवासर के दिन भोजन करता है, हरिवासर जैसा हमने आपको पहले बताया था कि एकादशी को हरिवासर भी कहा जाता है, मतलब है कि हरि का दिन, वह दुष्ट है, पापी है और मेरा विप्रिय अर्थात मुझे अप्रिय है, मुझे बिल्कुल भी प्रिय नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि शिव जी भी यहाँ पर बता रहे हैं कि एकादशी का व्रत हमें जरूर रखना चाहिए। मतलब हमें किसी तरीके का कोई बहाना नहीं है कि एकादशी का व्रत करने से हम बच सकते हैं। एकादशी का व्रत का बहुत ज्यादा महत्व है। हमने ये कुछ पुराणों में, ऐसे बहुत सारे पुराणों में, ऐसे बहुत सारे शास्त्रों में एकादशी के बारे में बताया, हमने सिर्फ कुछ के बारे में चर्चा किया है कि एकादशी का कितना महत्व है। तो ये कुछ एकादशी के शास्त्रिक प्रमाण थे जिसमें बताया गया है कि एकादशी का व्रत हमें हर कंडीशन में करना ही चाहिए।
जी, कुछ लोग कहते हैं कि एकादशी का व्रत एक दिन का नहीं तीन दिन का रखा जाता है। ऐसा ऐसा इसके बारे में आपका क्या कहना है? क्या कौन सा वाला सही है या दोनों सही है?
एक्चुअली क्या होता है कि एकादशी का व्रत जो स्टार्ट होता है वो दशमी की शाम से स्टार्ट होता है। मतलब कि दशमी की शाम से, जो कि कहा जाता है कि अगर हम कुछ हल्का फुल्का ही भोजन करेंगे, ठीक है, तो हम हल्का फुल्का भोजन करेंगे अगर, तो <clears throat> क्या होगा कि दूसरे दिन हमको ना भूखा रहने में मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर हम ये सोच के व्रत करते हैं ना कि कुछ खा लेते हैं दशमी के दिन कि नेक्स्ट डे हमारा व्रत है तो आज खा लो पूरा, कल का कोटा आज पूरा कर लो, तो उससे क्या होता है कि हमको ज्यादा प्रॉब्लम होती है नेक्स्ट डे। तो इसलिए एकादशी के दिन मतलब दशमी के दिन हम शाम से अगर बहुत लाइट फूड लेते हैं, कुछ लोग क्या होता है कि शाम से ही स्टार्ट कर देते हैं फास्टिंग, because कि हमारा जो फास्ट है वो भी हम अच्छे से कर पाए। तो ऐसे करके थर्टी सिक्स आवर्स का जो फास्टिंग है वो एकादशी में बताया गया है कि शाम को आप दसवीं के दिन से शाम से कुछ नहीं खाते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स पूरा एकादशी का। उसके बाद द्वादशी का, मतलब एकादशी को जो फास्ट ब्रेक करने का एक रूल होता है कि जो एकादशी का फास्ट ब्रेक होता है वो एक पर्टिकुलर टाइम में होता है।
जिसको क्या कहते हैं पारण समय, जो कि हर एकादशी का पारण समय अलग अलग होता है। यूजुअली वो सात से लेके ग्यारह के बीच में, सॉरी दस के बीच में होता है, सात से लेके दस के बीच में हर एकादशी का पारण समय अलग अलग होता है। तो आप किसी भी इस्कॉन टेम्पल में, आपके कोई भी आसपास टेम्पल हो तो उससे आप पारण समय पता कर सकते हैं कि ये पारण समय है। इस्कॉन से मैसेजेस भी आते हैं तो उसमें आपको पारण समय बताया जाता है कि ये पारण समय है, तो आपको पारण समय पता चल जाएगा हर एकादशी का। तो आपको अपना एकादशी फास्ट ब्रेक करना होता है उस निश्चित पारण समय में। अगर आप उस समय में फास्ट ब्रेक नहीं करते हैं तो आपका जो फास्ट है आपको उसका फल नहीं मिलता है। तो इस तरीके से ये तीन दिन का माना जाता है, दसवीं की शाम को Ekadashi and and Paran time.
जी
Yes,
ji ओके।
and जरूरी नहीं है कि आप उसको दसवीं की शाम से ही रखें। और एकादशी का जो स्टार्टिंग में सुबह जैसे होता है ना, तो स्टार्टिंग सुबह से हो जाता है, उसके बाद आप उसको बारह के दिन मतलब द्वादशी के दिन आप उसको पारण समय में फास्ट ब्रेक कर सकते
यहाँ पे सोमनाथ जी पूछ रहे हैं कि तुलसी के पत्ते को तोड़ने का मनाही ही है एकादशी को या द्वादशी को?
हैं। द्वादशी को, क्योंकि द्वादशी के दिन तुलसी महारानी प्रकट हुई थी, तो इसलिए हम द्वादशी के दिन तुलसी महारानी को टच नहीं करते हैं। आप उसके अलावा किसी भी दिन तुलसी महारानी को तोड़ सकते हैं, लेकिन आप द्वादशी के दिन उनको ना टच करें।
ठीक है, अगर और किसी को कोई सवाल है?
और अगर एकादशी के दिन हम तुलसी एकादशी के दिन अगर हम तुलसी दल से चंदन लगी हुई तुलसी दल भगवान को अर्पित करते हैं तो गारंटीड हम भगवान के धाम जा सकते हैं।
जी
इसलिए एकादशी के दिन हमको जरूर भगवान को ऑफर करना चाहिए तुलसी दल, तो हम उसको चंदन लगाकर भगवान को अर्पण कर सकते हैं, तो उससे हमको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो अभी हम यहाँ पर आगे कुछ बेनिफिट्स के बारे में भी चर्चा कर सकते हैं, spiritual and medical, right?
ji
Okay, so सबसे पहले हम ना कुछ स्पिरिचुअल बेनिफिट्स के बारे में चर्चा करेंगे। जैसे कि हरि भक्ति विलास में बता रहे, सनातन गोस्वामी बता रहे हैं, श्रील सनातन गोस्वामी बता रहे हैं कि जैसे हमने अभी आगे पहले चर्चा किया था कि जो एकादशी तिथि है वो सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाली है। तो सबसे पहला तो एक बेनिफिट ये हुआ। दूसरा है कि मनुष्य के सभी पापों को नष्ट करने वाली है। तीसरा, ये हमारे शरीर को, मन को और आत्मा को शुद्ध बनाती है। इसके बाद जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया था कि एकादशी का व्रत उसके बराबर है कि अगर आप कोई भी तीर्थ यात्रा करते हैं तो आपको कोई भी तीर्थ यात्रा करने का फल कैसे मिल जाता है कि आप सिर्फ एकादशी का व्रत रख लेते हैं तो आपको इतना बेनिफिट है। उसके बाद जैसे कि हम कथाओं में पढ़ते हैं, हर एकादशी के हम कथा में पढ़ते हैं कि जो अश्वमेघ यज्ञ होता है वो करने का फल, अश्वमेघ यज्ञ का फल हमें प्राप्त होता है एकादशी मात्र रखने से। उसके बाद हर प्रकार का यश, वैभव, सुख समृद्धि हमको प्राप्त होती है एकादशी का व्रत रखने से।
वैकुंठ का वास मिलता है एकादशी रखने से। जैसा कि भगवान बताते हैं, भगवान ने ये एकादशी महारानी को ये उन्होंने दिया था कि ना वरदान दिया था कि जो भी मेरा जो भी आपकी पूजा करेगा, जो भी आपका व्रत रखेगा, मेरी पूजा करेगा उस दिन, तो वो क्या होगा, वैकुंठ को प्राप्त होगा। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट, जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि एकादशी का व्रत रखने से हमको कृष्ण भक्ति मिलती है, कृष्ण के चरणों की सेवा प्राप्त होती है, कृष्ण के प्रति हमारा प्रेम बढ़ता है। तो ये कुछ स्पिरिचुअल बेनिफिट्स हैं। अब समवन can say कि ठीक है स्पिरिचुअल बेनिफिट्स हैं, पर क्या कोई मेडिकल बेनिफिट भी है इसका? तो कुछ हम मेडिकल बेनिफिट भी इसके बारे में चर्चा करेंगे कि जब हम फास्ट रखते हैं, जैसा कि आपने अभी बोला कि ना थर्टी सिक्स आवर्स का फास्ट होता है, ठीक है, थर्टी सिक्स आवर्स का नहीं हुआ तो थर्टी आवर्स का, at least twenty four thirty hours का फास्ट तो होता ही है, ठीक है, पूरा द्वादशी और एकादशी मिला के। तो इससे हमको क्या मेडिकल बेनिफिट्स हो सकते हैं, हमारी बॉडी को क्या मेडिकल बेनिफिट होंगे? तो जो एकादशी का व्रत रखने से क्या होता है, हमारी बॉडी जो है ना वो डिटॉक्सीफाई हो जाती है। जो हमारी बॉडी में से जो टॉक्सिन्स हैं, जो अननेसेसरी फ्लूइड्स हैं, वो निकल जाते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी को, हमारे सिस्टम को ना रेस्ट मिलता है, जिससे कि वो रिफंक्शन कर सके। और जो मेडिकल साइंस ने ये भी प्रूव किया है कि ये जो एक्सेसिव वेट है ना वो भी निकाल देता है, क्योंकि उस दिन हम लेस फूड कंज्यूम करते हैं। इसके बाद जो हमारा बॉडी का डी एन ए है वो भी बेनिफिशियल हो जाता है, क्योंकि उस दिन ना हम कम कैलोरी है वो यूज़ करते हैं। कम कैलोरी जितनी हम लेंगे उतना ही ज़्यादा हम जी पाएंगे। तो अगर हमको अपनी life more happy, more healthier बनाना है और ज़्यादा जीना है तो भी आप एकादशी फास्ट रख सकते हैं। तो आप ये आपकी लाइफ को और ज़्यादा हैप्पी बनाएगा, हेल्दियर बनाएगा और आपको स्वस्थ बनाएगा। इसके बाद एकादशी के व्रत को रखने से हमको अबंडेंट मेंटल पावर मिलती है और पीस मिलती है, जो कि हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हम अपनी बॉडी का ध्यान तो रखते हैं लेकिन अपने माइंड का ध्यान नहीं रखते, क्योंकि अगर हमारा माइंड सही होगा तो हम कोई भी कार्य बहुत अच्छे से कर पाएंगे।
महिमा जी, बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके। आ, आप और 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 भी कुछ हमें सुनने को मिलेगा या आज के लिए इतना ही?
आ, या तो मैं बस यहाँ पर एक और टॉपिक पे चर्चा करना चाहूँगी कि फास्टिंग रूल्स, कुछ फास्टिंग रूल्स जैसा कि हमने अभी कर ही लिया है, लेकिन इसके बाद भी हम कुछ फास्टिंग रूल्स पर चर्चा करना चाहेंगे।
जी। हम्म।
तो जैसे कि हमने सबसे पहला तो रूल यही है कि हमको अन्न ग्रहण नहीं करना है एकादशी के दिन, किसी भी प्रकार का हमको कोई भी अन्न ग्रहण नहीं करना है। दूसरा, ज्यादा से ज्यादा अपना जो समय है वो वो श्री कृष्ण के नाम जप में, हरि कीर्तन में, ठीक है, हरि भक्तों के संग में बिताना है, शास्त्रों का अध्ययन करना है, जिससे हम अपनी एकादशी को और ज्यादा स्पिरिचुअल बना सकें, बेनिफिशियल बना सकें और भक्तिमय बना सकें, कृष्णमय बना सकें।
और एक बात यही कि हमको एकादशी कभी भी मिस नहीं करनी है, हमें चौबीस के चौबीस एकादशी ही रखनी होती है, क्योंकि जैसे हमने अभी डिस्कस किया है कि अगर हम एकादशी मिस कर देते हैं तो उसका पाप लगता है, तो एकादशी हमको किसी भी कंडीशन में मिस नहीं करनी है। और एक और मास पड़ता है अधिक मास, जिसको मल मास भी कहा जाता है, तो उसमें चौबीस के जगह कितनी एकादशी हो जाती है, दो और ऐड हो जाती है, तो छब्बीस एकादशी हो जाती है। टोटल हमको सारी के सारी एकादशी रखनी होती है, तो हमको कोई भी एकादशी को स्किप नहीं करना है। उसके बाद एकादशी के दिन हमें कम से कम खाना चाहिए, कम से कम सोना चाहिए। तो जो भी ऐसे कार्य हैं जिनको छोड़ा जा सकता है उस दिन के लिए ना ना किया जाए, उस दिन के लिए सिर्फ भक्ति की जाए, ज्यादा से ज्यादा हरि भक्तों का संग किया जाए, हरि कथा श्रवण किया जाए, हरि नाम जप का कीर्तन किया जाए, क्योंकि हम सुन चुके हैं अभी आगे कि इसका कितना ज्यादा महत्व है।
कुछ चीजें जो हमने आज स्पेसिफिकली सीखी, पहला तो है कि ये कोई वैष्णव के लिए या शैवाज के लिए ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे शिव जी ने खुद ही बोला है। तो यहाँ पे जो यूनिटी इन है ना कम्युनिटीज हो गई या यूनिटी इन रिलीजन हो गया, वो कहीं ना कहीं जो है एब्स्ट्रैक्ट यहाँ पे दिखता है फॉर श्योर। सेकंड जो बहुत अच्छी बात लगी मुझे आपकी कि आपने हमें साइंटिफिक मीनिंग बताया कि ये जो भारत का जो रिचुअल्स है या इंडिया के जो फेस्टिवल्स है, कल्चर है, ये सिर्फ हमारे पूर्वज करते थे, करते आ रहे हैं। शायद अगर हमारे, मैं अपनी नानी की बात करूं या दादी की बात करूं, शायद वो करती हैं, बट उनको शायद कारण नहीं पता, और आज की जनरेशन शायद नहीं करती है क्योंकि उन्हें कारण नहीं पता, <laughs> क्योंकि उनको साइंटिफिक कारण नहीं पता। वो हर चीज में साइंस ढूंढते हैं, वो टेक्नोलॉजी में इतने ज्यादा अभी एक्टिव हैं, उनको हर चीज का रीजन चाहिए होता है। तो शायद कहीं ना कहीं आप यूथ को भी सिखाती हैं, है ना, आप यूथ को भी बहुत क्लासेस लेती हैं, उनकी मोटिवेशनल क्लासेस हो गए या भगवत गीता के क्लासेस हो गए, तो यूथ को जब आप सिखाती हैं तो I think ये जो साइंटिफिक एंगल है ये बहुत इंपॉर्टेंट है उनको समझाने के लिए। आ, इसके अलावा आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा महिमा जी। आ, आप आ, बहुत ही अच्छे सिंपल भाषा में जो आपने समझाई कथा है, मैं तो डूबी गई थी कहानियों में, तो बहुत बहुत अच्छा लगा। आप अगर कुछ लास्ट हमारे दर्शकों के लिए कुछ कहना चाहती हैं तो कहें।
Sure sure. तो मैं बस आज यही कहना चाहूंगी कि जिस तरीके से आज हमने एकादशी के बारे में इतनी चर्चा की, तो एकादशी के इतने महत्व को सुनने के बाद अगर आप एकादशी नहीं करते हैं तो प्लीज़ अगली एकादशी से आप इसको ज़रूर करें। और जो भी हमारे हिंदू धर्म में जो भी हमें बताया गया है, जो भी रिचुअल्स बताए गए हैं, वो सिर्फ ऐसे बताने के लिए मन से नहीं बनाए गए हैं, उनका एक साइंटिफिक रीजन है और वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। Thank you so much. आप सभी को एकादशी की, अपरा एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। हरे कृष्ण।
जी, हरे कृष्णा।